यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ और अब बात करेंगे हिसार के भाटला गाउं की जहां के 300 दलित समुदाए परिवारों ने धरम परिवर्तन करने और 29 जुलाई को बौध धरम अपनानी का फैसल लिया है आपको बता दें कि भाटला में 15 जुलाई 2017 को गाउं के दबंगों का दलित परिवार के साथ विवाद हो गया था इस मामले में पुलिस ने लेट कारेवाई करते हुए मुकदमे दर्स किये थे इसके बाद लोग समझोता करने के लिए आए और दलितों पर दबाव डालते रहे परन्तून उने समझाता नहीं किया जिसके बाद 2 जुलाई को गाउं में मुनारी करवा दी गए दलित परिबारों का समाजिक भहिशकार कर दिया गया जिसके चलते दलित समुदाई के लोगों को काफे परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है दलिस समुदाई के लोग अपनी समस्याओं को लेकर हरियाना के मुख्यमंतरी मंतरी कृषिन पवार सहीत जिले के प्रशासने कधिकारियों से मिल चुके हैं परंतून की समस्याओं को कोई समधान अभी तक नहीं हुआ है और पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार भी नहीं किया झाल